हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी एक और वीडियो में। फ्रेंड्स, अगर आप एक ब्लॉगिंग वेबसाइट बनाना चाहते हो या फिर आप एक न्यूज़ वेबसाइट बनाना चाहते हो तो मैं आपको बताऊंगा आप वो वेबसाइट किस तरीके से WordPress में कुछ ही मिनटों में बना सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी WordPress सर्वर पे इंस्टॉल किया हुआ है। तो चलिए अब हम अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पर चलते हैं। तो यहाँ से हम डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, अपनी ब्लॉगिंग या News Website बनाने के लिए हमें एक थीम इंस्टॉल करना होगा। तो हम यहाँ पे अपीयरेंस में जाएंगे एंड थीम्स पे क्लिक करेंगे, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे थीम को अपलोड करना है। तो सबसे पहले हम थीम डाउनलोड कर लेते हैं। थीम डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल पे सर्च करना है मकाज, M A K A Z। आपके सामने फर्स्ट लिंक ओपन हो जाएगा मकाज डॉट इन। इस पे आपको क्लिक करना है। इसका डायरेक्ट लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हो। फ्रेंड्स, आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप जब स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ टॉप सेलिंग प्रोडक्ट्स में स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको ये थीम शो होगा न्यूज़पेपर 9। इसका प्राइस वन नाइनटी नाइन रुपीज है। आपको ये थीम डाउनलोड कर लेना है। मैंने थीम ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। तो चलिए अब हम अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे चलते हैं। अब आपको यहाँ पे अपलोड थीम पे क्लिक करना है, चूज फाइल पे क्लिक करना है एंड आपने जो थीम फाइल डाउनलोड किया हुआ है उसको आपको सिलेक्ट करना है, ओपन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी थीम इंस्टॉल हो गई है। अब आपको इसे एक्टिवेट कर लेना है। फ्रेंड्स, थीम एक्टिवेट होने के बाद ये आपको कुछ प्लगइन्स को इंस्टॉल करने के लिए कहेगा, तो आपको यहाँ पे इंस्टॉल एंड एक्टिवेट प्लगइन पे क्लिक कर देना है एंड रिक्वायर्ड प्लगइन्स इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, रिक्वायर्ड प्लगइन इंस्टॉल हो गए हैं। आप यहाँ पे प्लगइन्स पे क्लिक करोगे तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी जो प्लगइन्स हमारे इंस्टॉल्ड हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप अपनी वेबसाइट पे कुछ एक्स्ट्रा एड ऑन्स वगैरह इंस्टॉल करना चाहते हो तो यहाँ से आप वो प्लगइन्स इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे कि अगर आप यहाँ पे सोशल लॉगिन का ऑप्शन अपनी वेबसाइट में ऐड करना चाहते हो तो ये आप ये प्लगइन इंस्टॉल कर सकते हो। फ्रेंड्स, ये सारे प्लगइन्स आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली इंस्टॉल कर सकते हो। नेक्स्ट फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे मिलता है प्री बिल्ड वेबसाइट्स, इस पे हम क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको आपकी ब्लॉगिंग या फिर न्यूज वेबसाइट के लिए बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे। आप इनमें से किसी भी टेम्पलेट्स को इंस्टॉल कर सकते हो।
तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ, इनमें से किसी एक टेम्पलेट को मैं इंस्टॉल करता हूँ। जैसे ये न्यूज़ वीक है, मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आपकी ऑलरेडी वेबसाइट है, आपकी वेबसाइट पे ऑलरेडी कंटेंट है, आपका ब्लॉगिंग वेबसाइट है या फिर न्यूज़ का वेबसाइट है, ऑलरेडी आपने बहुत सारा कंटेंट उसमें इंस्टॉल किया हुआ है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है इंक्लूड कंटेंट, तो आप इसको ऑफ कर दोगे। लेकिन अगर आप न्यू वेबसाइट बना रहे हो, आपकी वेबसाइट में कोई भी कंटेंट वगैरह नहीं है, तो आप यहाँ से डेमो कंटेंट भी इंस्टॉल कर सकते हो आप, ताकि आप देख सको कि आपकी वेबसाइट किस तरीके से शो होगी। अभी हम न्यू वेबसाइट बना रहे हैं तो अभी हम डेमो कंटेंट भी इंपोर्ट करेंगे, तो हम इसको ऑन कर देते हैं एंड यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे, यहाँ येस पे क्लिक कर देंगे। आ, इसका मतलब यह है कि अगर आप डेमो कंटेंट इंपोर्ट कर रहे हो तो आपकी पिछला जो भी आपकी वेबसाइट में डाटा होगा वो सारा कुछ डिलीट हो जाएगा और, और आपकी वेबसाइट इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, हमारी जो वेबसाइट है वो इंपोर्ट हो गई है। तो चलिए मैं दूसरे टैब में इसे ओपन करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी वेबसाइट जो है यहाँ पे इस तरीके से आप शो हो रही है। इसे आप फ्रेंड्स फुली कस्टमाइज कर सकते हो, इसे आप बिल्कुल अपने अकॉर्डिंगली फुली चेंज कर सकते हो, जो कि मैं अभी आपको बताऊंगा। तो हमारी अभी न्यूज की वेबसाइट है जो इस तरीके से हमें शो हो रही है। अगर आपको इसे एडिट करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे एडिट का ऑप्शन मिल रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। फ्रेंड्स, ये एडिट का जो ऑप्शन है वो सिर्फ आप ही को शो होगा क्योंकि आप एडमिन हो। तो यहाँ पे आप पूरी वेबसाइट को एडिट कर सकते हो। जैसे कि आपको ये न्यूज वीक है, यहाँ पे आपको इसे एडिट करना है तो आपको सिंपली यहाँ पे एलिमेंट्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये ऑप्शन आएगा, इसको आप जब यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे कि अगर आप कोई यहाँ पे या ये तो अभी जैसे टेक्स्ट डाला हुआ है यहाँ पे, अगर आप इसमें लोगो वगैरह डालना चाहते हो तो उसका लोगो का यूआरएल आपको यहाँ पे ऐड करना होगा। और सेकंड, यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। इनलाइन इसको किस तरीके से आपको डिस्प्ले करना है, टेक्स्ट वगैरह का, जैसे इसमें भी टेक्स्ट है, ये जो न्यूज वीक लिखा है ये टेक्स्ट है, तो इसको अगर आप यहाँ पे चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हो। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ अभी, जैसे कि मैं इसे यहाँ पे सिर्फ न्यूज कर देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये एडिट हो गया है। और अगर आप टेक्स्ट की जगह इमेज ऐड करना चाहते हो, कोई लोगो वगैरह ऐड करना चाहते हो, तो उसका भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। और यहाँ पे जब हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इसमें भी आपको बहुत सारे दूसरे ऑप्शंस मिल जाते हैं। और इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे स्टाइल पे अगर आप जब इसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप इसका कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे टेक्स्ट कलर अभी ये रेड कलर का है, तो मैं इसको चेंज करके दिखाता हूँ आपको। इस पर हम क्लिक करेंगे और इसको हम ये ब्लू कर देते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर ब्लू हो गया है। इसी तरीके से आप एलिमेंट पे क्लिक करके उसको इजीली एडिट कर पाओगे। इनमें से आप किसी भी एलिमेंट पे आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है, जैसे ये सेलिब्रिटी है तो इस पे आपको क्लिक करना है और इसको आप इसका कलर वगैरह और दूसरी चीजें चेंज कर सकते हो। इसके अलावा भी अगर आप इसे यहाँ पे एडिट नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ पेजेस में जाओगे, ऑल पेजेस पे क्लिक करोगे, आपको यहाँ पे होम पेज मिलेगा एंड इस पे आपको क्लिक करना है edit with tag div composer. इस पे आप क्लिक करोगे तो सेम यही पेज ओपन हो जाएगा और आप डायरेक्ट वहाँ से भी एडिट कर सकते हो। तो जैसे मैंने अभी यहाँ पे क्लिक कर दिया तो ये ओपन हो रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ से भी इसे एडिट कर सकते हो। तो चलिए दोबारा से हम अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे चलते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ये ऑप्शन दिखेगा न्यूज़पेपर। जब आप इस थीम को इंस्टॉल कर लोगे तो यहाँ पे आपको थीम पैनल का भी एक ऑप्शन मिलेगा। इस पे हम क्लिक करते हैं एंड यहाँ से आप अपनी वेबसाइट में बहुत सारी चीजें ऐड कर सकते हो। सबसे पहले जो हमें ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है फुटर का शो हो रहा है। यहाँ से आप फुटर के टेम्पलेट्स वगैरह ऐड कर सकते हो। एंड जो सेकंड थिंग है फ्रेंड्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट है किसी भी ब्लॉगिंग वेबसाइट के लिए या फिर News Website के लिए, वो है एड्स। यहाँ से आप अपनी वेबसाइट में हेडर, साइड बार और आर्टिकल, आर्टिकल के टॉप पे और अपनी वेबसाइट के जहाँ पे आप चाहते हो वहाँ पे एड ऐड कर सकते हो गूगल एडसेंस का, जो कि एक ब्लॉगिंग और News Website का मेन सोर्स होता है। जैसे कि मैं आप यहाँ पे दिखाता हूँ, ये हेडर एड है तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। अगर आप अपनी वेबसाइट के हेडर पे ऐड चलाना चाहते हो तो यहाँ पे आपको गूगल एडसेंस का कोड पेस्ट कर देना है। ये ऑटोमेटिकली आपकी वेबसाइट ऑटोमेटिकली आपकी वेबसाइट के हेडर पे ऐड शो होना स्टार्ट हो जाएँगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे टेम्पलेट सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है, इस पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको 404 टेम्पलेट और दूसरे पेजेस के टेम्पलेट्स वगैरह भी यहाँ से आप उसकी सेटिंग्स वगैरह कर सकते हो। नेक्स्ट फ्रेंड्स यहाँ पे ब्लॉग सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, इस पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप अपनी वेबसाइट के ब्लॉग्स की सेटिंग्स वगैरह कर सकते हो। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप अपनी वेबसाइट के बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो या फिर मॉडिफाई कर सकते हो। आप अगर इमेज वगैरह ऐड करना चाहते हो तो वो भी यहाँ से ऐड कर सकते हो। बाकी के फ्रेंड्स इन सब सेटिंग्स को आपको देखने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली है। और यहाँ पे आपको थीम कलर का ऑप्शन मिलता है, इस पर हम क्लिक करेंगे, पेजेस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स आप पेज के टाइटल का कलर एंड पेज के जो टेक्स्ट कलर है उनका एंड हेडिंग का कलर जो H one H two tags होते हैं एच के, उनके टेक्स्ट के कलर वगैरह भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। एंड नेक्स्ट फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थीम के फॉन्ट्स वगैरह और दूसरी सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको एक और सेटिंग का ऑप्शन मिलता है एनालिटिक्स का, इस पे हम क्लिक करेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आप अपने यूजर्स को ये शो करवाना चाहते हो कि आपके वेबसाइट पे कितने विजिटर्स आते हैं डेली, तो आप गूगल एनालिटिक्स का कोड जो है यहाँ पे पेस्ट कर दोगे, जो कि आपके विजिटर को शो करेगा कि आपकी वेबसाइट में डेली कितना ट्रैफिक आता है। फ्रेंड्स, इस थीम का यूज करके आप अपनी वेबसाइट का डिजाइन कभी भी चेंज कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो हमारी वेबसाइट अभी कुछ इस तरीके से शो हो रही है। अगर आप चाहते हो कि आप अपनी वेबसाइट का जो डिजाइन हो चेंज करो तो आपको सिंपली यहाँ पे अपने डैशबोर्ड पे जाना है एंड प्री बिल्ड वेबसाइट पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे जितने भी टेम्पलेट्स वगैरह शो हो रहे हैं आप इनमें से किसी को भी इंपोर्ट कर सकते हो इजीली। जैसे कि फर्स्ट है डिफॉल्ट प्रो वाला, तो मैं इसे इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ। अभी इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे पहले की तरह, येस पे क्लिक कर देंगे एंड ये जो वेबसाइट है इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी। ये वेबसाइट इंपोर्ट हो गई है, तो दोबारा से हम अपनी वेबसाइट पे चलते हैं और इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी वेबसाइट कुछ इस तरीके से शो हो रही है। फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ यहाँ पे, आप अपनी वेबसाइट का जो डिजाइन है विदाउट अपने कंटेंट को डिलीट करे भी कर सकते हो। जैसे कि आपको मैंने पहले बताया है, आपको सिंपली यहाँ पे जो इंक्लूड कंटेंट है इसको ऑफ कर देना है और इसके बाद जो भी आप इंपोर्ट करोगे सिर्फ आपकी वेबसाइट का डिजाइन ही चेंज होगा, बाकी कंटेंट सेम रहेगा। जो कंटेंट है आपको यहाँ पोस्ट में दिखेगा। जैसे यहाँ पे पोस्ट में ऑल पोस्ट पे क्लिक करता हूं मैं, ये यहाँ पे आपके, आप यहाँ पे जो भी ब्लॉग वगैरह लिखोगे या फिर जो भी न्यूज वगैरह लिखोगे ये आपके यहाँ पे सेव रहेंगे, सिर्फ आपका जो है वेबसाइट का डिजाइन ही चेंज होगा। तो देखा फ्रेंड्स, आप कितने इजी तरीके से अच्छी ब्लॉगिंग वेबसाइट या फिर एक न्यूज की वेबसाइट कुछ ही मिनटों में बना सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you friends.